This video is powered by, supported by, brought to you by, sponsored by आपका भाई। क्या बोल रहा है? सॉरी, बाय कीवी ऐप, जहां मिलेगा नॉलेज भी और पैसा भी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करिए कीवी ऐप नाउ।
क्या बात है बउआ भाई, अच्छी इंग्लिश है, वाह। वैसे साउथ के अन्ना लोगों के लिए भी एक बड़ी खुशखबरी है। अपने रोलेक्स भाई यानी सूर्या की much awaited pan India film का अनाउंसमेंट हो गया है। इसको अभी तक सूर्या 42 के नाम से जाना जाता था। अब इसके मेकर्स ने इसका नाम रिवील करते हुए एक मोशन पोस्टर निकाला है जहां नाम रिवील किया गया है।
इसको अब kanguva के नाम से जाना जाएगा। वो kanguva मैं बउआ। कैसी लगी भैया?
बहुत बढ़िया। ये फिल्म एस वेंकटेश की बुक वेलपारी से इंस्पायर्ड है। इस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम के साथ ही दस अन्य भाषाओं में भी रिलीज किया जाएगा।
भोजपुरी लैंग्वेज में भी एक होना चाहिए। अब तो कमेंट्री में भी भोजपुरी घुस गई है, गर्दा उड़ाल दे है कि नहीं?
<laughs> बिल्कुल बउआ भाई। लेकिन क्या आपको पता है इस फिल्म का बजट सूर्या की अब तक की किसी भी मूवी से ज्यादा है।
Disha Patani का भी ये तमिल डेब्यू है। ये अकेली ऐसी एक्ट्रेस है जिन्होंने तमिलनाडु वालों को भी कंफ्यूज कर दिया है कि इनको Disha Patani बोले, दिशा पटनी बोले या Disha Patani, क्योंकि इतनी वैरायटी तो आइसक्रीम में नहीं आती जितनी अपने सरनेम में लिए घूमती है।
खैर, इस फिल्म की सबसे बड़ी बात यह है इसकी कहानी। राजामौली की बाहुबली एक फिक्शन थी, मणिरत्नम की पीएस एक हिस्टोरिकल फिक्शन ड्रामा फिल्म थी। माहिष्मती से लेकर चोल साम्राज्य तक की कहानियों को हमने स्क्रीन पर उतरते देखा है। लेकिन चोल और पंड्या वंश के साथ एक और राजवंश हुआ करता था जिसे वेलीर कहा जाता था।
दरअसल आज के कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल और आंध्र प्रदेश के दक्षिण के इलाकों में वर्चस्व के लिए चोल, चेर और पंड्या वंशों ने सालों लड़ाइयां की हैं। इस इलाके को तब तमिलकम कहा जाता था, जहां वर्चस्व की लड़ाई के लिए ये तीनों ही राजवंश लड़ा करते थे।
लेकिन इन्हीं के बीच परम्बु नाडु नाम के एक छोटे से पहाड़ी इलाके पर एक छोटा सा राजवंश हुआ करता था जिसको वेलीर के नाम से जाना जाता था। जब वर्चस्व की लड़ाई चल रही थी तो इसी इलाके के राजा ने इन तीनों में से किसी एक के साथ भी संधि करने से मना करते हुए लड़ने की ठानी। उस राजा का नाम था वेलपारी, जो वहां के 300 गांवों के सामंत थे।
ओल्ड तमिलियन हिस्ट्री की एक बुक आज भी अवेलेबल है जिसको पुराणानुरु कहा जाता है। उनमें चोल, चेर और पंड्या राजवंशों के साथ वेलपारी का भी नाम आता है। कपिलार नाम के एक बहुत पुराने तमिल कवि हैं जो वेलपारी के काफी अच्छे मित्र भी बताए जाते हैं। उन्होंने इस कहानी को बड़े डिटेल में लिखा जाता है। कहा जाता है कि कपिलार खुद पांड्या वंश से आते थे, लेकिन वेलपारी की बुद्धि, कौशल और क्षमता से वो इतने प्रभावित हुए कि परम्बु नाडु में ही उनके दरबार के दरबारी बन गए।
लेकिन जब सत्ता के लिए चोल, चेर और पंड्या के बीच लड़ाई परम्बु नाडु पहुंची तब वेलपारी ने उसको बहुत वीरता से लड़ा। बताया जाता है कि मोशन पोस्टर में दिखाया गया युद्ध उसी युद्ध का चित्रण है। इसके साथ ही सूर्य का लुक भी वेलपारी से इंस्पायर्ड बताया जा रहा है।
इस मोशन पोस्टर में भी वो फायर एलिमेंट नजर आता है।
वैसे नजर से याद आया, आप डिस्क्रिप्शन में भी नजर मार लेना, वहां आपके लिए कीवी ऐप का लिंक दिया है जिस पर क्लिक करके आप इस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड करिए। हर रात साढ़े ग्यारह बजे हम लोग इस ऐप पर लाइव आते हैं और जो मैच खत्म हुआ होता है ना आईपीएल का, उस मैच से जुड़े आसान से सवालों के जवाब देकर आप में से किसी एक आदमी को दस हजार रुपए जिताते हैं। कल एक भाई सात सेकेंड में टेन थाउजेंड रुपीज जीत गया।
आपके पास भी मौका है, आज शाम को हमको जरूर मिलना, लेकिन उससे पहले कीवी ऐप को डाउनलोड करो। एंड हेलो, सबसे बड़ी न्यूज, एंट्री फीस जीरो है, कोई पैसा नहीं लगाना, बस पैसे लेकर जाना है। तो कीवी ऐप डाउनलोड करो और भी लोगों से करवाओ।
वैसे क्या सूर्या इस फिल्म को अपनी करियर की सबसे बड़ी फिल्म बनाकर अपने फैंस को एक रिवॉर्ड देंगे क्या? ये सवाल ये भी है, क्योंकि इस फिल्म को बनाने में जितने पैसे लग रहे हैं उसी के साथ ये भी ध्यान देना होगा कि ये जिस कहानी को दिखाने वाली है उसकी इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। इसको अगर अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया तो ये बाहुबली और पोन्नियिन सेल्वन को भी टक्कर दे सकती है। इस फिल्म में वेलपारी के साम्राज्य को दिखाने के लिए बड़ी लोकेशन और हैवी सीजीआई की जरूरत पड़ सकती है।
एक पहाड़ी राज्य के साथ तमिल हिस्ट्री में ये जो लिखा है कि वहां नेचर का सबसे बड़ा ब्लेसिंग था। पहाड़ से लोगों को उतारने और चढ़ाने के लिए बांस की सीढ़ियां लटकाई गई थी। इसके साथ ही पेड़ पौधे और सुंदरता के लिए वेलपारी बहुत ही एक्टिव राजाओं में से एक थे। उनको इतिहास के सात सबसे महानतम तमिल संरक्षकों में से एक कहा गया है। बताया जाता है कि एक बार जब वो कहीं से आ रहे थे तब उन्हें रास्ते में एक बेल दिखाई दी जो बिना किसी सहारे के आगे नहीं बढ़ पा रही थी। तब उन्होंने अपना रथ भी वहां छोड़ दिया।
ऐसे कैरेक्टर को सूर्या जैसे प्ले करेंगे देखने लायक होगा। मोशन पोस्टर में एक वॉरियर लुक तो दिखाया ही गया है, लेकिन ये फिल्म एक आर्ट की तरह भी देखी जा सकती है। वैसे आपको क्या लगता है इस फिल्म के आने से क्या बाहुबली जैसी फिल्म को टक्कर मिलेगी? जो भी आपको लगता है, जो भी आपकी ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में बताओ और साथ में डिस्क्रिप्शन में भी चले जाओ।
कीवी ऐप का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके इस ऐप को इंस्टॉल करो। आज शाम को मैच है हैदराबाद और मुंबई के बीच। मैच के ठीक बाद साढ़े ग्यारह बजे इस ऐप पर आएंगे और जबरदस्त सा क्विज फ्री में खेलेंगे और आपको दस हजार रुपए जिताएंगे। कल एक भाई सात सेकंड में दस हजार जीत गया, आज आप इनका रिकॉर्ड तोड़ोगे क्या? शाम को मिलते हैं, चैलेंज करता हूं मैं आपको।
ठीक है, चैलेंज एक्सेप्टेड। शाम को मिलते हैं। Thank you for watching. जय हिंद। चैनल सब्सक्राइब करके जाना, ओके।